Hello friends, SS home garden के यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सबका बहुत शुक्रिया। ये जो स्क्रीन पे आप पौधा देख रहे हैं, इस पौधे पे मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसका थंबनेल आप अभी अपने स्क्रीन पे देख रहे होंगे और इस वीडियो के 10 लाख व्यूज़ पूरे हो गए हैं। इसके लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। इसी वीडियो के कमेंट्स में बहुत सारे लोग जानना चाह रहे थे कि इसके जो मेडिकल बेनिफिट्स हैं वो क्या क्या हैं और इसे कैसे यूज़ कर सकते हैं, जो मैं आगे इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। तो कृपया वीडियो को ध्यान से देखिएगा और मेरा YouTube channel subscribe करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इसका जो सबसे पहला बेसिक यूज़ जो है आप कर भी रहे होंगे, लेकिन शायद आपको नहीं पता होगा। आप सब पिज़्ज़ा ज़रूर खाते होंगे और उस पर ऑरिगेनो की टॉपिंग भी आप सब ने देखी होगी। साथ में पिज़्ज़ा के ऑरिगेनो के कुछ पैकेट्स एक्स्ट्रा भी मिलते हैं। वो जो ऑरिगेनो होता है वो इसी प्लांट से बना होता है। ये प्लांट अजवाइन तो नहीं है, लेकिन आप सब इसे अजवाइन के रूप में ही जानते हैं, इसलिए आगे मैं इस वीडियो में भी इस प्लांट को अजवाइन ही कहूँगा। तो दोस्तों, ऑरिगेनो जो आप पिज़्ज़ा पे खाते हैं ये इसी अजवाइन के प्लांट से निकलता है। इसे ही सुखाकर, इसकी पत्तियों को सुखाकर बनाया जाता है। तो सबसे पहला इसका यूज़ यही है। दूसरा इसका यूज़ ये है कि ये डाइजेशन को इम्प्रूव करता है। अगर आप इनडाइजेशन से परेशान हैं, आपका डाइजेशन ख़राब हो रहा है, बार बार आपको पेट की समस्या आ रही है, तो आप इसका यूज़ करके ज़रूर देखिए, इससे आपको ज़रूर ही फ़ायदा मिलेगा। इसके अलावा इससे तेल निकलता है, इसकी पत्तियों से तेल निकलता है, जो कि मार्केट में अजवाइन का तेल के नाम से मिल जाता है। थोड़ा मुश्किल है, लेकिन आप ढूंढेंगे तो आपको भी ज़रूर मिल जाएगा। और ये दांत दर्द में प्रयोग किया जाता है, दांत दर्द में इससे काफ़ी आराम मिलता है। इसके अलावा इसके जो पत्ते होते हैं इनमें मिनरल्स बहुत ज़्यादा होते हैं और कुछ ज़रूरी विटामिन्स भी होते हैं। तो इसके सेवन से आपके शरीर में मिनरल और विटामिन्स का बैलेंस बना रहेगा। अगर हड्डियों में सूजन हो जाती है, बोन्स में इन्फ्लेमेशन हो जाता है, तो उसमें इसके पत्ते खास फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो इस समस्या में इसके पत्तों के सेवन से बहुत आराम मिलता है।
तो ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट है कि एक ये छोटा सा हर्ब होके जो कि एक गमले में, छोटे से गमले में देखिए कितना घना हो गया है। और इसके अलावा इसका बैड टेस्ट भी नहीं है, बल्कि फ्रेगरेंट स्मेल है, बहुत अच्छी है और बहुत ही सूदिंग फ्रेगरेंस है इसकी, और टेस्ट में भी बहुत अच्छा है। इसके आप पकौड़े भी बना खा सकते हैं। और इसके अलावा इतना अच्छा टेस्ट होने के बावजूद ये इतने अच्छे हेल्थ बेनिफिट्स दे रहा है, दूसरी जड़ी बूटियों की तरह ये कड़वा नहीं है। और दोस्तों, इसके मेडिसिनल यूजेस यहीं पे ख़त्म नहीं होते हैं। ये यूरिन इन्फेक्शंस में, यूरिनरी प्रॉब्लम्स में और यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी बहुत कारगर औषधि माना गया है। बार बार यूरिनेशन होना, थोड़ा थोड़ा यूरिनेशन होना या यूरिनेशन के वक्त जलन या दर्द होना, इन सारी बीमारियों में ये बहुत आराम देता है, बहुत रिलीफ देता है। इसके अलावा जो लोग मोटापे से परेशान हैं, वे अगर इसको लेमन ग्रास के साथ लेते हैं तो ये आपके मेटाबॉलिज्म को बहुत तेज़ी से बढ़ाता है और आपके अंदर का जो एक्सेस फैट है उसको भी ये बहुत तेज़ी से बर्न करता है। ये भले ही साधारण सा दिख रहा है, लेकिन इसके फ़ायदे बहुत सारे हैं। अब इसके अलावा जिन लोगों को नसों की दिक्कत है, वेरिकोज वीन्स या नसों में सूजन हो जाना, नसें मोटी हो जाना, उसमें इसका बहुत बेजोड़ रिस्पॉन्स मिलता है। बहुत सारे वैद्य और चिकित्सक, बहुत सारे हकीम इसको खाने की सलाह देते हैं। इसके अलावा अर्थराइटिस की शिकायत जिन्हें होती है, गठिया की शिकायत होती है, जोड़ों में दर्द होता है, उन्हें ये सलाह दी जाती है कि इसको पानी में गर्म कर लें और इसे छान करके उस पानी से अपने पैर की सेकाई करें। ये सेकाई दिन भर में 3 बार की जाती है और इन रोगियों का कहना है कि इसमें उन्हें बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला है। इसे पीना कैसे है, मैंने पहले भी बताया था कि इसे छोटे बच्चों को दे सकते हैं, सर्दी ज़ुकाम वगैरह में, फीवर में और पेट के प्रॉब्लम्स में भी दे सकते हैं। तो इसे देना कैसे है, इसे आपको पानी में गर्म करना है और इसे पानी में तब तक गर्म करना है जब तक जिस पानी में उबाला जा रहा है वो उबल कर आधा न हो जाए। यानी अगर आपने 1 लीटर पानी में इसकी 20 पत्तियां डाली हैं और उबाल रहे हैं तो पानी आधा लीटर हो जाए, तब तक उबालते रहिए और उसके बाद छान करके उस पानी को आपको पिलाना है। छोटे बच्चों को भी ऐसे ही पिलाना है। इसके अलावा आप इसे इसके पकौड़े बना के इसका यूज़ कर सकते हैं या इसे तवा पे गर्म करके अच्छी तरह से गर्म करेंगे तो ये पत्ते बिल्कुल सूख के छोटे हो जाएंगे, तो आप उसे भी दे सकते हैं।
और उन छोटे पत्तों को भी आप डायरेक्टली खिला सकते हैं। तो उम्मीद है अगर आपको इन सब में से जो भी प्रॉब्लम अगर आपको है और आप इसे यूज़ करेंगे तो आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। और जैसा भी हो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर सूचित कीजिएगा। आप सबका बहुत शुक्रिया। SS home garden के यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। Thank you friends.